हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छा होगा, आप लोग का पढ़ाई लिखाई सब ठीक ठाक चल रहा होगा। जो भी CA foundation जून 2024 का एग्जाम देने वाले हो या फिर उसके आगे जो भी आप एग्जाम देने वाले हो या सीए का आप CA foundation का एग्जाम देने के बारे में सोच रहे हो या ऐसा कुछ या फ्यूचर में देना है, तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है कि हम लोग CA foundation का जो लॉ है उसको कैसे पढ़ें, क्योंकि कहीं ना कहीं ये फाउंडेशन स्टूडेंट के लिए नया हो जाता है। क्योंकि फाउंडेशन से पहले जो हम लोग ट्वेल्थ करते हैं या अलेवन करते हैं या टेंथ करते हैं, उससे पहले हम लोग लॉ पढ़ते नहीं हैं। तो यहाँ एक नया मतलब नया सब्जेक्ट के रूप में आ जाता है, नया पेपर के रूप में, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है स्टूडेंट को पढ़ने के लिए। स्पेशल ऐसे स्टूडेंट को जो मतलब इंग्लिश से रिलेटेड, मतलब उसका ट्वेल्थ या पहले जो उसका पढ़ाई हुआ है वो इंग्लिश में नहीं हुआ, अलग भाषा में हुआ, चाहे हिंदी में या उसका जो भी रीजनल भाषा है उसमें आपने ट्वेल्थ किया, डायरेक्ट आप फाउंडेशन कर रहे हो तो अब इंग्लिश में पढ़ना पड़ता है, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाता है लॉ पढ़ने में। तो हम लोग कुछ बेसिक चीज़ें बात करने वाले हैं कि लॉ को कैसे पढ़ना है, बिजनेस लॉ को CA foundation का कैसे पढ़ना है। आसान तरीका बताएंगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इसमें लगातार इस तरह का वीडियो आता रहता है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला चीज़ है बिजनेस लॉ। बिजनेस लॉ का जो है सिलेबस हम लोग का CA foundation का जो पहले कुछ और था, अभी कुछ और है। यानी पहले हम लोग का दो पेपर हुआ करता था, मतलब दो बुक हुआ करता था पेपर नंबर टू में, जो हम लोग का बिजनेस लॉ है। एक होता था बिजनेस लॉ जो सिक्सटी मार्क्स के लिए पूछता था और फोर्टी मार्क्स के लिए आपका बीसी के नाम से एक बुक था वो पूछता था, है ना। नॉर्मली इंग्लिश कह सकते हो हम लोग कि सिक्स फोर्टी मार्क्स के लिए आपको इंग्लिश पूछता था, लेकिन अब वो रहा नहीं। आपको हंड्रेड मार्क्स के लिए लॉ पढ़ना है तो बहुत सावधानी से पढ़ना है मेरे भाई। पहले सिक्सटी मार्क्स के लिए लॉ होता था, फोर्टी मार्क्स के लिए इंग्लिश होता था, तो इंग्लिश जान बचा लेता था, कहीं ना कहीं इंग्लिश हेल्प करता था पास होने में, लेकिन फिर भी मैक्सिमम स्टूडेंट लॉ में ही फेल लगता होता था। तो इसलिए जो है ना अभी आपको ध्यान से पढ़ना है, तो आपको हंड्रेड मार्क्स के लिए लॉ पढ़ना है ना, तो आपको सबसे पहला चीज़ क्या करना है कि आपका जो है कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। कॉन्सेप्ट हर एक पे मतलब सब जो भी मतलब चैप्टर है, सारा चैप्टर का जो आपको कॉन्सेप्ट जो है माइंड में रहना बहुत ज़रूरी है। उसका जो बेसिक चीज़ है यही है कि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना ज़रूरी है। और एक बार आप ठीक से पढ़ लिए, बार बार बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ये चीज़ हम पहले भी बता चुके हैं, अब भी बता रहे हैं कि बार बार बहुत स्टूडेंट जो है बुक पढ़ता है, लास्ट में एग्जाम समय तक भी बुक पढ़ता है, तो ज़रूरी नहीं है। आपका एक टाइम या दो बार आप ठीक से आपका जो टीचर पढ़ाए आप खुद से पढ़ो, जैसे ही पढ़े हो, तो कोई भी टॉपिक के बारे में ना उसको कहना क्या चाहते हैं वो चीज़ माइंड में आना चाहिए, राइट। डिक्टो बुक से वर्ड को छापना नहीं है, तो उस तरह एक तरह रटना हो तो रटना नहीं है, बस मतलब टॉपिक के बारे में जो है, जो टॉपिक है प्रॉपर टॉपिक का कहना क्या चाहते हैं वो चीज़ आपको माइंड में होना चाहिए, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि आप जो चीज़ एक बार प्रोविज़न को पढ़ते हो तो बार बार उसको रटने की कोशिश मत करो, है ना। आपको क्या करना है, नोट्स को प्रिपेयर करना है। अभी आप लोग का एग्जाम का समय बहुत कम है, जब एग्जाम का समय कम रहता है तो बुक को कम देखते हैं हम लोग, नोट्स को ज़्यादा प्रिपेयर करते हैं। तो आपके पास नोट्स वगैरह है, चाहे आप खुद बनाए हो या आपका टीचर वगैरह दिया होगा, जो भी आपका फैकल्टीज दिया होगा, तो आप नोट्स को प्रिपेयर करो। नोट्स से पर डे थोड़ा बहुत हर एक चैप्टर को थोड़ा थोड़ा देखना है, क्योंकि प्रोविज़न जो है ना अक्सर स्टूडेंट भूल जाता है। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत बड़ा मतलब तरह कह सकते हो डिमेरिट है कि आप एक बार पढ़ लिए सोचो कि हमेशा के लिए याद रहेगा, नहीं रहता है, अब माइंड से उतर जाता है। तो उसको बार बार रेगुलरली बेसिस पे आपको रिवीजन करना पड़ेगा।
क्योंकि रेगुलर बेसिस पे आप रिवीजन नहीं करोगे तो आप प्रोविज़न भूल जाओगे, फिर क्वेश्चन नहीं लिख पाओगे, है ना। सबसे पहला चीज़ आपको रिवीजन करना है और रेगुलर बेसिस पे करना है, उस पर कोई कतवाली नहीं करना है कि हम नहीं पढ़ लिए एक महीना बाद पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं करना है, उसको रेगुलर बेसिस पे रिवीजन करना है। दूसरा चीज़ लिख के प्रैक्टिस करना है, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन जो है प्रोविज़न बार बार याद करने से कुछ नहीं होता है मेरे भाई। बहुत लोग क्या करता है, नोट पकड़ लेता है और याद करना शुरू कर दिया, नहीं, ये चीज़ नहीं करना है। एक बार प्रोविज़न समझ में आ गया, उसके बाद क्वेश्चन उठाओ, क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू कर दो। पहला पहले दिक्कत होगा क्वेश्चन सॉल्व करने में, तो आप क्या करो, जो बुक में आपका क्वेश्चन आंसर दिया हुआ है हर एक चैप्टर का, उसको देख के लिखने की कोशिश करो। आप एक दो बार देख के लिखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा लिखना कैसे है। लिखना इस तरह का होता है, जो डायरेक्ट क्वेश्चन होता है तो डायरेक्ट में डायरेक्ट आपको आंसर लिख देना पड़ता है, वाट या वेयर या हाउ से शुरू होता है तो उस तरह का लिख दो। लेकिन आप जो एक इनडायरेक्ट क्वेश्चन जो रहता है हम लोग का लॉ में, इस तरह केस बेसिस जो क्वेश्चन रहता है उसको आपको लिखने के लिए आना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ पहले आप नहीं लिखे हो, अभी आपको लिखना पड़ेगा, ये चीज़ आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। कितनों भी कोई टीचर बता दे ऐसे वैसे सिर्फ नहीं होगा, काम चलेगा, आपको खुद से प्रैक्टिस करना पड़ेगा। उसमें क्या होता है कि कोई भी क्वेश्चन आप एक बार पढ़े, उस क्वेश्चन को पहले पढ़ के समझना है कि इस क्वेश्चन में कौन सा प्रोविज़न लागू हो रहा है। पहला कौन सा आपको माइंड में क्वेश्चन पर समझ में आना चाहिए कौन सा प्रोविज़न या कौन सा सेक्शन यहाँ पे लागू हो रहा है। उस सेक्शन को क्या करना है, उसका पहला प्रोविज़न लिख देना है आंसर में। आंसर में प्रोविज़न लिख दिए, उसके बाद fact of the question, question क्या कह रहा है उसी को डिक्टो कॉपी कर देना है शॉर्टकट में। उसके बाद क्या करना है आपको उसका कंक्लूजन आपको खुद से लिखना है कि नहीं ये ऐसा था, इसको ऐसा होना चाहिए, ठीक है। ये तीन भाग में हम लोग आंसर को लिखते हैं। तो ये जो प्रोविज़न, फिर फैक्ट ऑफ द क्वेश्चन और फिर कंक्लूजन, ये आपको लिख कर आएगा। आप जब तक लिख कर लिखने का कोशिश नहीं करोगे तब तक ये आपको नहीं आएगा। सिर्फ आपको मतलब प्रोविज़न पढ़ने से सब चीज़ नहीं आएगा, इसको जो है आपको लिखना पड़ेगा। तो आप लिखने का प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करो लॉ में, जब तक लिखोगे नहीं तब तक होगा नहीं। एक चीज़ और स्टूडेंट का माइंड में आता है कि सेक्शन को लिखना ज़रूरी है, तो इसका आंसर है नहीं, सेक्शन को लिखना ज़रूरी नहीं है। CA foundation लेवल के लिए सेक्शन मायने नहीं रखता है। आप सेक्शन लिखो तो अच्छा है, नहीं लिखो तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको लिखना ही है। आप अगर लिखते हो तो आपको ये चीज़ में मतलब कंसिडर मतलब कंफर्म होना चाहिए कि आप जिस क्वेश्चन में जो सेक्शन लिख रहे हो तो क्या उसी सेक्शन से रिलेटेड है, कहीं दूसरा सेक्शन तो नहीं लिख ले रहे हो, तो गलत सेक्शन भी नहीं लिखना है। आपको याद हो, कन्फर्मेशन हंड्रेड परसेंट हो तभी आप सेक्शन लिखना, सेक्शन लिखना ज़रूरी नहीं है CA foundation लेवल के लिए। तो सेक्शन को आप स्किप कर सकते हो। बाकी प्रोविज़न हाँ ठीक ठाक आपको लिखना पड़ेगा। बुक का मतलब बुक का डिक्टो होना ज़रूरी नहीं है। बहुत का कहना है कि लॉ का लैंग्वेज होना ज़रूरी है, हाँ कुछ कुछ लैंग्वेज होना ज़रूरी है, बिल्कुल भी आप नॉर्मल लिखोगे तो वो भी सही नहीं है। कुछ कुछ वर्ड आपको लॉ के रिलेटेड भी होना चाहिए। और कहोगे डिक्टो बुक का तो डिक्टो बुक का होना ज़रूरी नहीं है, और ये पॉसिबल भी नहीं है, कोई भी नहीं लिख सकता है कि जो बुक में जो प्रोविज़न जैसा लिखा हुआ है वैसा, तो ज़रूरी नहीं है कि डायरेक्ट बुक जो जो मतलब बुक में लिखा हुआ लैंग्वेज वही यूज़ करो, कोई ज़रूरी नहीं है अपना लैंग्वेज यूज़ करना है। लेकिन हाँ ज़्यादा भी मतलब नॉर्मल लैंग्वेज यूज़ नहीं करना है, कोशिश करना है ज़्यादा से ज़्यादा लॉ का वर्ड को यूज़ करने की कोशिश करना है, जितना लॉ का हो सके आपसे लॉ का वर्ड यूज़ करो, है ना। जैसे बेसिक चीज़ था। तो पहला चीज़ आपको क्या करना है कि डेली बेसिस पर रिवीजन करना है प्रोविज़न का, चाहे आप नोट से करो या बुक से करो, जो बुक में हाईलाइट किए हो वो।
पूरा बुक को नहीं पढ़ना है, एक बार आप रीडिंग कर लिए बुक काफ़ी है, बार बार बुक नहीं पढ़ना है। बाकी आप अपना नोट से पढ़ाई कर सकते हो, है ना। तीसरा चीज़ है लिख के प्रैक्टिस करना, जितना आप लिखोगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। ज़्यादा से ज़्यादा लिखने की कोशिश करो। और दो से तीन घंटा आप लॉ में दो, कम से कम दो घंटा तो आपको अभी लॉ में देना ही पड़ेगा। एक घंटा ये है कि आपको प्रोविज़न को रिवाइज़ करना और एक घंटा ये है कि लिख के प्रैक्टिस करना है, दो चीज़ें हैं। I hope आपको समझ में आया होगा। थोड़ा भी मतलब इन्फॉर्मेटिव वीडियो लगा है तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि लगातार इस तरह का टिप्स रिलेटेड वीडियो आते रहता है। तो मिलते हैं बहुत जल्द एक नए वीडियो से, तब तक के लिए बाय बाय।